Hare Krishna viewers, welcome to my YouTube channel. आज हम leftover fabric से hair clips बनाएंगे। इस fabric से मैंने Peplum top और Plazzo pant बनाया हुआ है। इस Peplum top और Plazzo pant की cutting और stitching की वीडियो मैंने अलग से बनाए रखी है। अगर आपने इसकी cutting और stitching की वीडियो देखनी है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहां से देख सकते हैं। तो बिना देरी के वीडियो स्टार्ट करते हैं। ये देखिए व्यूअर्स, ये ट्रायंगुलर शेप का fabric मेरे Peplum top की अम्ब्रेला पार्ट की cutting के बाद बचा हुआ है। मैं आपको इसकी मेजरमेंट बता देती हूँ। इस ट्रायंगुलर शेप की दोनों साइड की लेंथ एट इंचीज़ है और इसकी बेस के साइड की लेंथ 11.5 इंचीज़ है। इसका जो बेस का साइड है ये हल्की सी गोलाई में कटा हुआ है। तो क्लिप बनाने के लिए मेरे को ऐसा ही fabric चाहिए था। तो अब ये देखिए व्यूअर्स, ये fabric मेरा दो पार्ट्स में है। एक क्लिप को बनाने के लिए fabric जो है दो पार्ट्स में होना चाहिए। अगर आपने दो clips बनाने हैं तो इतना ही पेयर जो है वो दूसरे के लिए चाहिए होगा। क्या करना है व्यूअर्स, एक पार्ट का राइट साइड दूसरे पार्ट के राइट साइड को फेस करना चाहिए और इसके किनारी पे मैं इस तरीके से सिलाई लगा दूंगी जैसा आपको नज़र आ रहा है। और नीचे ये जो कर्व शेप है इसको किस तरीके से सिलना है ये मैं आपको निशान लगा के बता देती हूँ। ये देखिए व्यूअर्स, जहाँ मैंने अभी निशान लगाया है हमें यहाँ तक सिलाई करनी है और यहाँ से हमें इंची टेप रख के एक इंच नापना है। फिर यहाँ पर भी हमें निशान लगाना है। ये जो बीच में एक इंच का गैप है यहाँ पर हमें सिलाई नहीं लगानी है और इसके बाद से फिर हमें सिलाई लगानी है। इस तरीके से हमें सिलना है जैसा आपको इसमें नज़र आ रहा है। अब ये देखिए व्यूअर्स, ये मैंने उसी तरीके से सिलाई लगा दी है जिस तरीके से मैंने आपको बताया है। ये बीच में मैंने वन इंच का जो मेरा गैप है यहाँ पर मैंने सिलाई नहीं लगाई है। अब हम यहाँ से ही इस पूरे fabric को राइट साइड की तरफ पलट देंगे। साइड की तरफ पलटने के लिए पहले हम इसकी कोने काट देंगे कि ये अच्छे से पलट जाए और इसके साइडों में छोटे-छोटे से नॉचेस लगा देंगे।
अब ये देखिए व्यूअर्स, ये हमने राइट साइड की तरफ अच्छे से पलट दिया है और अब हम इसके कोने भी अच्छे से निकाल देंगे। अब इसके कोने भी मैंने अच्छे से निकाल दिए हैं। अब ये जो मेरा ओपन पार्ट है वन इंच का, इसको मैं सुई धागे से इसको क्लोज़ कर दूंगी। अब ये देखिए व्यूअर्स, यहाँ पर मेरी सिलाई कंप्लीट हो गई है। इसके बाद मैं एक पट्टी लूँगी, इसकी मेजरमेंट बता देती हूँ। इसकी चौड़ाई पौने दो इंच है और इसकी जो लेंथ है वो मैंने अप्रॉक्सीमेटली सेवन या एट इंच ली है। मैं दो clips बना रही हूँ तो मैंने उस हिसाब से कपड़ा थोड़ा ज़्यादा लिया हुआ है। अब हमें इस तरीके से फ़ोल्ड करना है जैसा आपको ये नज़र आ रहा है और इस तरीके से सिलाई लगा देनी है। ये मैं आपको रेडी करके दिखाती हूँ। उसके बाद ये देखिए व्यूवर्स, ये जो मैंने ट्रायंगुलर शेप का बनाया हुआ है इसको बिल्कुल मिडल में से हम फोल्ड कर देंगे और एक ऐसे निशान लगा दूंगी। यहाँ पर मैं कच्ची सिलाई करके इसमें चुन्नटें डाल दूंगी। अब ये देखिए व्यूवर्स, इसमें मैंने कच्ची सिलाई डाल दी है। अब मैं इसमें चुन्नटें डाल दूंगी और इसको अच्छे से सिलाई कर दूंगी जैसा आपको इस वीडियो में नज़र आ रहा है। चुन्नटें डालने के बाद इसको टाइटली धागे से रोल भी करना है, फिर इसको गींट लगा देनी है।
अब ये सिलाई हमारी यहाँ पर कंप्लीट हो गई है और ये अब कुछ इस तरीके का दिख रहा है। अब ये देखिए व्यूअर्स, वो जो मैंने पट्टी की सिलाई करी हुई थी ये मैंने छोटे छोटे दो पीस में कट कर लिए हैं। इसकी लेंथ बता देती हूँ। ये इसकी जो लेंथ है ये ढाई इंच मैंने रखी हुई है एक क्लिप के लिए। ये देखिए व्यूअर्स, जहाँ पर मैंने चुन्नट डाल के सिलाई लगा रखी थी, इसको इस पट्टी को मैंने इस तरीके से रखना है और इस तरीके से फोल्ड करके मैं इसको भी सिल दूँगी। अब ये देखिए व्यूअर्स, यहाँ पर मेरी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब मैं इसकी धागे की cutting कर दूँगी। इसके बाद ये देखिए व्यूअर्स, ये मेरे पास क्लिप पड़ी हुई है। अब मैं इसमें जो बीच में गैप है, जो मैंने अभी पट्टी लगाई थी उसके बीच में गैप है, उसके बीच में से इसको डाल के ये क्लिप बन जाएगी।
ये देखिए व्यूवर्स, इसमें से मैंने ये क्लिप डाल दी है और ये अब मेरी fabric clip रेडी हो गई है। इसी तरीके से मैंने एक और क्लिप बनाई है। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। Thank you for watching. Hare Krishna.